नमस्कार साथियों, स्वागत है आप लोगों का Ajay sir ji YouTube channel पर। साथियों, चुनाव से पूर्व जहां सरकार सबको खुश करने के लिए ऐसा काम कर रही है, जैसे किसान आंदोलन में आप लोगों ने देखा कि किसान का जो कानून था उसको सरकार ने वापस लिया। तो साथियों, इन सब बातों को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि सिर्फ एक ही मुद्दा जो कि primary shikshak bharti का है, काफ़ी लंबे समय से पेंडिंग है। बाकी सरकार ने टीजीटी पीजीटी भी भर्ती कर दी, जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती भी गतिमान है और पेट की परीक्षा भी संपा-, संपादित हो गई। और आप लोगों को पता है कि आने वाले समय में राजस्व लेखपाल की भी भर्ती होगी, क्लर्क की भी भर्ती होगी। तो ये सब चीज़ें तो अब निर्धारित हो गई हैं। सिर्फ primary shikshak bharti का निर्धारण नहीं हो पा रहा है। लेकिन साथियों, ऐसा लगता है कि चुनाव से पूर्व एक शिक्षक भर्ती सरकार देगी और शिक्षक भर्ती दे करके सभी प्रशिक्षुओं को सरकार अवश्य खुश करेगी। तो चलिए इसके संदर्भ में और लोग क्या-क्या चीज़ें कह रहे हैं देखते हैं। तो यहाँ देख लीजिए साथियों, शिक्षक भर्ती की मांग राकेश कुमार पांडे जी के द्वारा बहुत पहले से की जा रही थी। उनके द्वारा कल एक पोस्ट मैंने पढ़ा था उनका, उन्होंने देखिए लिखा है कि यूपीटीटी 2021 परीक्षा के बाद मुख्यमंत्री जी 50,000 प्लस प्राथमिक शिक्षक भर्ती देने की तैयारी कर रहे हैं। और इन्होंने सूत्र न्यूज़ 18 उत्तर प्रदेश को यहाँ दिया हुआ है। तो साथियों, मैं पहले से भी आसान्वित हूँ और भी बहुत से लोग, बहुत से चैनल वाले सब ऐसा कह रहे हैं कि आचार संहिता लागू होने से पहले एक शिक्षक भर्ती आएगी। तो इ-, इस तरह से एक आशा का माहौल बना हुआ है और भगवान से प्रार्थना भी है कि चुनाव से पूर्व एक शिक्षक भर्ती सरकार जारी करे। 2017 बैच डीएलएड हो या बीएड हो, बहुत दिनों से प्रतीक्षा कर रहे हैं। और डीएलएड वाले तो जो 2017 बैच के स्टूडेंट हैं वह काफ़ी परेशान भी हैं। काफ़ी वक्त गुजरा जहां डीएलएड करते करते शिक्षक भर्ती आ जाती थी, उनको एक ऐसा दौर का सामना करना पड़ा कोविड नाइन्टीन, जिसके चलते उनकी बहुत क्षति हुई, बहुत नुकसान हुआ और काफ़ी लंबे समय से वेट भी कर रहे हैं। और उसके बाद तो अब डीएलएड 2018 आदि बैच भी अब इस शिक्षक भर्ती की कतार में है। तो बढ़िया है, सभी लोग को मौका मिल गया तो अच्छी बात है। लेकिन साथियों, एक शिक्षक भर्ती आनी बहुत ही ज़रूरी है चुनाव से पूर्व। तो आशा करते हैं कि एक शिक्षक भर्ती सभी को देखने को मिलेगी। धन्यवाद।